Hello friends, welcome to my channel Arti lal ki duniya. तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बहुत ही आसान सी और बहुत ही ज़्यादा healthy recipe, और ये हम बनाएंगे इन बची हुई रोटियों से। तो ये फ्रेंड्स मेरी सुबह की थोड़ी सी रोटियां बच गई हैं, तो इसे यूज़ करके आज मैं बनाऊंगी बहुत ही healthy recipe और इसे मैं बनाने वाली हूँ डिनर के टाइम में। तो ये एक ऐसी रेसिपी है जिसे आप डिनर के टाइम हो, लंच टाइम हो या फिर ब्रेकफास्ट का टाइम, किसी समय भी बनाइए, बहुत ही मन से खाएंगे आप। और इतनी हेल्दी और टेस्टी रेसिपी है कि बच्चे एक के बजाय चार रोटियां एकदम आराम से खा जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, इस रेसिपी के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ देखिए मैंने लिया है एक बोल और अब हम रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने डाला है इसमें हंकर्ड, और ये हंकर्ड मैंने तैयार किया है। नॉर्मल जो दही होती है उसी को मैंने कपड़े में बांध कर रख दिया था एक घंटे के लिए और अच्छे से उसका पानी निकल गया है। थिक वाली दही बनकर तैयार हो गई है हमारी। साथ में हम इसमें ऐड करेंगे एक कटोरी चॉप किया हुआ पत्ता गोभी। तो वेजीज आप अपने हिसाब से इसमें कोई भी डाल सकती हैं, जो भी आपको पसंद हो, और इसे और भी ज़्यादा हेल्दी बना सकती हैं। साथ में ही मैंने इसमें डाला है एक कटोरी ग्रेट किया हुआ गाजर। तो यहाँ पर आप चाहें तो सभी चीज़ें ग्रेट करके या फिर चॉप करके भी डाल सकती हैं। साथ में ही मैंने आधी कटोरी के करीब इसमें चॉप किया हुआ प्याज डाला है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे चॉप किया हुआ ही शिमला मिर्च। तो यहाँ पर देखिए मैंने आधी कटोरी इसमें ऐड किया है। साथ में ही हम बॉइल्ड स्वीट कॉर्न ले लेंगे और उसे भी चॉपर में चॉप करके इसमें डालेंगे, इससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और जितना हो सके हम इसे हेल्दी ही बनाएंगे। साथ में ही मैंने डाला है इसमें से थोड़ा सा ग्रीन चिली, साथ में थोड़ा सा टेस्ट के हिसाब से हम इसमें नमक ऐड कर लेंगे और नमक आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकती हैं। साथ में हम डालेंगे इसमें फ्रेश कुटी हुई काली मिर्च। तो आप चाहें तो काली मिर्च का पाउडर यूज़ कर लीजिएगा, पर फ्रेश से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, इसीलिए मैंने इसमें यूज़ किया है। साथ में ही डाला है मैंने थोड़ा सा चिली फ्लेक्स। तो आप अपने हिसाब से मिर्ची को कम या ज़्यादा कर सकती हैं, जैसा भी आपको पसंद हो। और बच्चे अगर खाने वाले हों तो आप इसे स्किप भी कर सकती हैं। साथ में ही डाल दिया है मैंने थोड़ा सा ओरिगेनो, जिससे इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अगर हो तो ज़रूर डालिएगा, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। तो अब हम सभी चीज़ों को अच्छे से धीरे-धीरे मिक्स कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, कितना टेस्टी और कलरफुल लग रहा है ये, और बहुत ही टेस्टी बनकर ये रेसिपी तैयार होती है और मेरी तो बिल्कुल फेवरेट हो गई है ये रेसिपी। तो चलिए अब हम बनाना स्टार्ट करते हैं इसे। और अब ये बिल्कुल तैयार है फिलिंग। तो अब हम ले लेते हैं अपनी बची हुई रोटियों को। तो यहाँ पर देखिए मैंने अभी एक रोटी ले ली है और अब हम इसके ऊपर लगाएंगे इस फिलिंग को। तो यहाँ पे आप चाहें तो कोई सॉस भी ऐड कर सकती हैं, जो भी आपको पसंद हो, पर मैंने इसे डायरेक्ट इसी तरीके से रखा है। और अब देखिए अच्छे से इसे हम एक साइड से फैला देंगे और जिस भी शेप में इसे आप बनाना चाहें रोटियों को शेप देके बना सकते हैं, पर बस फिलिंग इस तरीके से एकदम हेल्दी तरीके से तैयार कर लीजिएगा और बस इसमें ऐसे भर के और इसे कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ पाँच मिनट में ये रेसिपी बनकर तैयार हो जाती है। और जैसा कि मैंने बताया, ये मेरी बहुत ही ज़्यादा फेवरेट रेसिपी है। जब कभी भी रोटियां बच जाती हैं तो मैं इसे ज़रूर बनाती हूँ। और बच्चे जब मना करते हैं रोटियां खाने में तो इस रेसिपी को बना दीजिए, वो कभी मना नहीं करेंगे, वो फटाफट से एक की बजाय चार रोटियां खा जाएंगे। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, मैंने एक तो अच्छे से भरकर तैयार कर लिया था, इसी तरीके से मैंने दूसरा भी अच्छे से भरकर तैयार किया है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। यकीन मानिए ये बच्चों की एकदम फेवरेट हो जाएगी। और अगर इसमें आपने थोड़ा सा चीज़ ऐड कर दिया फिर तो ये रेसिपी उनके लिए फेवरेट रेसिपी हो जाएगी और आपको जानबूझकर रोटियां ज़्यादा बनाने के लिए वो खुद ही बोलेंगे। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, मैंने गैस को स्लो टू मीडियम फ्लेम पर रखा है और तवा अच्छे से गर्म हो गया था, तब मैंने इस पर ऐड किया है थोड़ा सा देसी घी। और आप चाहें तो यहाँ पर इसे बटर से भी बना सकती हैं। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा तेल या घी का यूज़ नहीं करना हमें इसे बनाने में। और ये देखिए, मैंने बस रोटियों को उठाकर इस तवे पर रख दिया है और एक साइड से सिर्फ आधे मिनट के लिए हम इसे अच्छे से सेक लेंगे। तो यहाँ पर इसे हमें हल्का सा क्रिस्पी होने तक सेक लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जब एक साइड से ये हल्का सा क्रिस्पी हो गया था तो मैंने इसे पलट लिया है। बस इसी तरह से दूसरी रोटी को भी हम पलट लेंगे और थोड़ा सा घी और ऐड करेंगे और जिससे कि ये एकदम अच्छे से क्रिस्पी हो जाए और लाइट ब्राउन कलर में आ जाए। तो यहाँ देखिए बहुत ही अच्छा कलर इस पर आ चुका है, दोनों साइड से ये एकदम क्रिस्पी भी हो चुका है। तो बस अब हम इसे उतार लेंगे। तो ये हमारी रेसिपी बनकर बिल्कुल तैयार है। तो है ना बहुत ही ज़्यादा इजी और टेस्टी सी रेसिपी। और सबसे ज़्यादा अच्छी बात है ये बहुत ही healthy recipe है। तो बस इसी तरीके से हम बाकी रोटियों को सेक लेते हैं। और तवे को फिर से मैंने थोड़ा सा घी से ग्रीस कर लिया है और बाकी रोटियों को भी मैंने डाल दिया है। और ये रेसिपी बिल्कुल आसान तरीके से फटाफट से बन जाती है। और इस रेसिपी के बनाने के बाद आपको ना तो अलग से कोई सब्जी बनाने की ज़रूरत है, ना ही कोई सैलेड, क्योंकि ये हमारी रेसिपी अपने में ही फुल मील हो जाती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी रेसिपी तो बिल्कुल तैयार है और आज का ये हमारा डिनर है। तो यहाँ देखिए मैंने इसे सर्व किया है मेयोनीज़ के साथ। तो ये मेरा होममेड मेयोनीज़ है जिसे मैंने घर में बहुत ही हेल्दी तरीके से बनाया है। साथ में ही लाल वाली चटनी है टमाटर की। और ये देखिए हमारा ये बहुत ही क्रिस्पी अच्छे से स्टफ्ड रोटी बनकर तैयार है। और इसे आप चाहें तो ब्रेड सैंडविच जैसे बोलते हैं वैसे ही Roti sandwich बोल सकती हैं। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यूनिक सी रेसिपी है, आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा फ्रेंड्स। सबसे अच्छी बात है ये बहुत ही healthy recipe है और एकदम लाइट डिनर का काम करती है। जब कभी भी आपको कुछ हल्का फुल्का खाना हो डिनर में तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा।
तो फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करके अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, ऐसी ही टेस्टी और एकदम आसान सी रेसिपी के साथ हम अगली वीडियो में मिलते हैं। तब तक के लिए बाय बाय।